आइए देखते हैं कि जब हम रिपोर्ट लिखते हुए उसके जो डिफरेंट हिस्से हैं उनको इकट्ठा करते हैं तो उनकी क्या शक्ल निकल सकती है। इसके लिए हमने कुछ सैम्पल्स आपके लिए इंटरनेट से निकाल के रखे। Reports के हिस्से जो मेन होते हैं उसमें ये होता है कि शुरू में एब्स्ट्रैक्ट दिया जाता है, फिर Introduction बैकग्राउंड होता है, उसका मेन नैरेटिव होता है और आखिर में कोई कंक्लूजन होता है। एक दो हमने आपके लिए ये रखे हैं, let's have a look at these. ये एक इंटर्नशिप रिपोर्ट है। इसमें देखें कि पहले ये उसका टाइटल पेज है, उसमें जिस बैंक में उन्होंने इंटर्नशिप की है उसका नाम आएगा, उसके लिए उन्होंने फ़ॉन्ट्स वगैरह बताए हुए हैं, स्टूडेंट की आईडी, उसका नाम, ये तमाम तफसीलात। ये जो है virtual university के department of management sciences की एक रिपोर्ट है और इसमें ये सारा इसका ये टाइटल पेज है। अगर हम नीचे जाएं तो उसमें सारी उन्होंने डिटेल्स बताई हुई हैं कि टाइटल पेज पे क्या क्या आएगा, फिर लेटर ऑफ अंडरटेकिंग है और scanned copy of the internship certificate जो कि ऑर्गेनाइजेशन ने दी होगी कि यानी कि ये कंप्लीट कर चुका है बच्चा स्टूडेंट यहाँ पे अपनी इंटर्नशिप को, और डेडिकेशन अगर वो देना चाहें तो ये ऑप्शनल है। बाद में एक्नॉलेजमेंट, एग्जीक्यूटिव समरी और फिर टेबल ऑफ कंटेंट्स। तो और फिर brief introduction of the banking sector है, ओवरव्यू ऑफ द बैंक, और आपने इंटर्नशिप में क्या किया, ये मेन नैरेटिव इसका जो है ये है, और इसके वर्ड्स की लिमिट्स भी उन्होंने दी हुई हैं इसमें पूरे इस टेम्पलेट में। ट्रेनिंग प्रोग्राम, इसकी भी वर्ड लिमिट है कि आपने जो ट्रेनिंग हासिल की उसमें आपने क्या सीखा, कैसे हुआ। और उसके बाद है लर्निंग एक्सपीरियंसेस, यानी कि उससे आप जो जो रिपोर्ट बना रहे हैं उन्होंने उससे क्या सीखा। Knowledge gained, skill learned, attitudes observed, values gained, most challenging task performed. इसमें कुछ चैलेंजेस भी हैं, कुछ अचीवमेंट्स भी हैं, कुछ नई लर्निंग्स भी हैं। और फिर क्रिटिकल एनालिसिस है और future prospects of the organization और एंड पे कंक्लूजन और रिकमेंडेशन। सो ये कुछ हिस्से हैं जो कंक्लूजन और रिकमेंडेशन आमतौर पे सारी reports में होते हैं। फिर रेफरेंसेस भी देना ज़रूरी है, अगर एनेक्सेस हैं कोई, जैसे मीटिंग के मिनट्स हैं या कोई ट्रेनिंग का जिक्र हुआ है, उसका कोई ट्रेनिंग का स्केड्यूल वगैरह है, वो हो सकता है उन्होंने एनेक्सेस में दिया होगा। इसको बाकी आप डिटेल में आप देख सकते हैं इसको, but I am going to go on to the next report. एक पेरिस अग्रीमेंट की है, एक इंटरनेशनल, ये तो हमारी this is a local report, एक इंटरनेशनल रिपोर्ट देखते हैं और वो थोड़ी सी ब्रीफ है, बहुत बड़ी रिपोर्ट नहीं है, ठीक है। अच्छा, ये Paris agreement on climate change के बारे में है और इसमें इन्होंने पहले उसका बैकग्राउंड जो दिया है, इसमें इन्होंने हेडिंग्स थोड़ी सी डिफरेंट दी हुई हैं जो फिक्स्ड होती हैं, या बैकग्राउंड या इस तरह के वर्ड्स उन्होंने नहीं यूज़ किए, डिफरेंट थोड़े से किए हैं, so that was interesting. Introduction उन्होंने ये दिया हुआ है और उसके बाद।
उन्होंने कहा है on the road to Paris, यानी कि पेरिस में जो कॉन्फ्रेंस हुई उससे पहले क्या क्या हुआ था, तो उसका बैकग्राउंड उन्होंने इस तरह की हेडिंग के थ्रू दिया हुआ है। और इसके अलावा जो है फिर उसके बाद फ्रॉम डरबन टू पेरिस, यानी पिछली कॉन्फ्रेंस और इस कॉन्फ्रेंस तक क्या हुआ उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन है। और फिर आता है कि actual Paris agreement on climate change क्या था, इस वाली कॉन्फ्रेंस में अब क्या था। So this is the Paris agreement. और आखिर में जो है वो उन्होंने कंक्लूजन्स दी हुई हैं इसकी, ये कंक्लूजन्स हैं। और it's a simple report of an event of a conference that happened, कि उससे पहले क्या हुआ था, उसमें क्या हुआ और उसके नताइज क्या निकले। अच्छा, जैसे हमने अभी बात की कि और कुछ ये नोट्स वगैरह आखिर में, तो जैसे हमने बात की कि डिफरेंट फॉर्मेट्स हो सकते हैं उसके आ, किसी भी रिपोर्ट के, तो उसमें इन्फोग्राफिक्स भी एक तरीका है कि एक रिपोर्ट इन्फोग्राफिक्स के थ्रू भी हो सकती है जिसमें कि आपको सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स पता लग रहे हों, उसके लिए एक इमेज है। इसमें उन्होंने बताया हुआ है कि मील्स प्रोड्यूस्ड का नंबर बताया हुआ है, वॉलंटियर्स एट साइट्स जिन्होंने कि ये तकसीम किए, और टोटल डोनेशंस जो स्पेंड हुई, कितने बच्चों को ये खाना दिया गया। तो ये सारी आप देखें इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एक इन्फोग्राफिक में दी हुई है। इमेजेस हैं उसमें छोटे छोटे उन्होंने ये स्क्वायर्स बनाए हुए हैं, ब्लॉक्स बनाए हुए हैं और उसके अंदर हर डिफरेंट इमेज है। तो ये भी एक तरीका है रिपोर्ट करने का कि आप इनफॉर्मली या फॉर्मली भी अपनी रिपोर्ट के साथ कुछ फैक्ट्स इस तरह दे सकते हैं बजाय पैराग्राफ फॉर्म में देने के। So these are some formats and we hope you enjoy exploring others on the internet.